गया जिसके वजह से आँखों से खून निकल गया।
कोलकाता केस में एक या दो लोग नहीं, बल्कि कुल आठ लोग मौजूद थे। सीबीआई की रिपोर्ट के अनुसार अभी-अभी जब संजय राय को थर्ड डिग्री दिया गया, तब उसने बताया कि दरअसल उस दिन आठ लोग मौजूद थे। यही नहीं, संजय रॉय ने तो ये भी बताया कि उन आठ लोगों ने किस तरीके से बारी-बारी से डॉक्टर बिटिया की अस्मिता को लूटा था। यही नहीं, उस संजय रॉय ने तो यह भी बताया कि जब आठों लोग उसके साथ घिनौना काम कर रहे थे तो आठ में से किन-किन लोगों ने उसका कौन-कौन सा अंग तोड़ा था और किस-किस जगह पर मारा था। यह इतनी दुखद घटना उसने बताई जिसको सुन करके खुद सीबीआई के रोंगटे खड़े हो गए कि आखिर इंसान इतना निर्दयी कैसे हो सकता है। बता दें कि सीबीआई के अधिकारियों ने मीडिया से बात करते हुए बताया है कि पॉलीग्राफ टेस्ट में संजय रॉय ने जो बयान दिया था वह बिल्कुल अलग था और अभी थर्ड डिग्री देने के बाद उसने जो बयान दिया है वह बिल्कुल अलग है। तो आइए जानते हैं कि आखिर संजय रॉय ने हमें पॉलीग्राफ टेस्ट में क्या बताया था। संजय रॉय के वकील के अनुसार पॉलीग्राफ टेस्ट के दौरान उसने अपनी बेगुनाही को बरकरार रखा था। टाइम्स ऑफ इंडिया रिपोर्ट के अनुसार संजय रॉय से 10 सवाल पूछे गए थे। इसमें से यह भी सवाल शामिल था कि महिला की कथित हत्या के बाद उसने आगे क्या-क्या किया। उसने सीबीआई के अधिकारियों को पता है क्या बताया? उसने बताया कि यह सवाल ही बेकार है क्योंकि मैंने तो हत्या ही नहीं किया। यह सुनकर के सीबीआई सन्न रह गई थी। फिर क्या था, तभी से सीबीआई अदालत के चक्कर काटने लगी कि कैसे भी करके संजय रॉय को पुलिस हिरासत में दे दिया जाए, फिर हम इससे थर्ड डिग्री में सारी जानकारी निकलवा लेंगे। और आखिरकार सीबीआई को सफलता हाथ लगी। अदालत ने संजय रॉय को थर्ड डिग्री देने के लिए मंजूरी दे दी और कल शाम को जब उसे थर्ड डिग्री दिया गया तो इसके बाद उसने जो सच्चाई बताई उसे सुनने के लिए एक मजबूत कलेजे की ज़रूरत होगी। अगर आपका कलेजा मजबूत है तो चलिए बताते हैं कि उन आठ लोगों में से किन-किन लोगों ने डॉक्टर बिटिया के साथ कितनी देर और क्या-क्या किया था, और ये भी डिस्कस करेंगे कि उन आठों लोगों का क्या-क्या नाम है, और यह भी बताएंगे कि संजय रॉय ने प्रिंसिपल घोष के खिलाफ कौन सी ऐसी बड़ी जानकारी दे दी कि जिसकी वजह से प्रिंसिपल घोष को अभी-अभी आठ दिन की पुलिस रिमांड में भेज दिया गया है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन है कि डॉक्टर बिटिया के साथ अगर आप सच में श्रद्धांजलि देना चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जस्टिस फॉर डॉक्टर बिटिया जरूर लिखें या फिर कुछ भी डॉक्टर बिटिया के सपोर्ट में लिखें। साथ ही साथ डॉक्टर बिटिया के इस वीडियो को लाइक करें, क्योंकि उसकी आत्मा जहाँ भी होगी आपके एक लाइक से संतुष्ट जरूर होगी। साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। तो दरअसल बता दें कि सीबीआई के एक अधिकारी ने मीडिया से बात करते हुए यह बताया है कि दरअसल डॉक्टर बिटिया के साथ जो घिनौना काम संजय रॉय ने किया था, उस घिनौने काम का एक एक जानकारी अब उसने दे दिया है। और यह जानकारी इतना खास है कि जिसे सुनने के बाद सीबीआई के अधिकारियों के भी पैरों तले ज़मीन खिसक गई थी। संजय रॉय ने बताया कि उस दिन सेमिनार हॉल में डॉक्टर बिटिया के साथ आठ लोग मौजूद थे, जिसमें से एक मैं भी था। अगर डॉक्टर बिटिया को काउंट किया जाए तो कुल नौ लोग उस हॉल में मौजूद थे। उसने बताया कि जो पहला बंदा था वह बहुत ही पहुंचा हुआ बंदा था और उसी ने ये सारा कार्यक्रम ऑर्गेनाइज किया था। बता दें कि उन आठ लोग पहले से ही सेमिनार हॉल में पार्टी कर रहे थे। जब देखा कि कोई लेडी डॉक्टर आ रही है कमरे में तो वो लोग छुप गए थे और इसके बाद अकेला पा करके ये दुष्कर्म किए हैं। बता दें कि संजय रॉय ने बताया कि उन आठ लोगों में से जब पहला इंसान डॉक्टर बिटिया के साथ दुष्कर्म कर रहा था, तभी उसने पैर की उंगली को तोड़ दिया था, जिससे डॉक्टर बिटिया दर्द से कराहने लगी थी और उसका कुछ खास विरोध नहीं कर पाई। दूसरी बार जब दूसरे इंसान ने दुष्कर्म करने की सोची तो वो दुष्कर्म करने से पहले ही डॉक्टर बिटिया का हाथ तोड़ दिया था। बता दें कि संजय रॉय ने बताया कि आठ में से आठों लोग जब जब कोई काम करते थे तो वो सबसे पहले डॉक्टर बिटिया के किसी न किसी अंग पर वार जरूर करते थे, जिससे डॉक्टर बिटिया पस्त हो जाती थी और वह किसी प्रकार का विरोध नहीं कर पाती थी। संजय रॉय ने बताया कि जब छठा आदमी दुष्कर्म करने गया था, तब बिटिया रानी उससे हाथ जोड़कर कह रही थी कि मुझे पानी पिला दिया जाए, लेकिन तब से लेकर के अगले तीन घंटे तक किसी इंसान ने उसे पानी नहीं पिलाया और अंत में मैंने गला दबा करके डॉक्टर बिटिया का अंत किया था। यही नहीं, संजय रॉय ने तो यहाँ तक बताया कि मरने के बाद ही दो लोगों ने मिलकर उसके पैरों को तोड़ा था। बता दें कि संजय राय वही इंसान है जिस इंसान ने पॉलीग्राफ टेस्ट में कहा था कि मैं बेकसूर हूँ और अब थर्ड डिग्री के बाद उसने सारी सच्चाई बता दी। उसने प्रिंसिपल घोष की भी इसमें इन्वॉल्वमेंट पर हामी भरी है। यही नहीं, आपको यह भी बता दें कि संजय रॉय वही इंसान है जो अपने चारों बीवियों को इसलिए मार दिया था क्योंकि वो उसके साथ हैवानियत में कोऑपरेट नहीं करते थे।
अभी तक आपने सुना होगा कि संजय रॉय की चार शादियाँ हुई थीं और चारों शादियाँ छूट गई थीं, जिसमें से कुछ मर गई थीं, कुछ भाग गई थीं। लेकिन जो लोग भागे थे उन्होंने बताया कि संजय राय निहायती एक इंसान के वेश में जानवर है और यह जानवर भगवान किसी को न दें। बता दें कि संजय रॉय की जो आखिरी पत्नी थी, जिसे कैंसर की वजह से दुनिया छोड़ना पड़ा था, वह जब कैंसर से जूझ रही थी तब भी संजय राय उसके साथ दुष्कर्म कर रहा था। यही नहीं, उन आठों में से जो पांचवा इंसान था उसकी नज़र डॉक्टर बिटिया पर पिछले एक महीने से पड़ी हुई थी और प्रिंसिपल घोष तो चाहता ही था कि वह जल्द से जल्द किस्सा ख़त्म करे। इसके पीछे कारण यह था कि डॉक्टर बिटिया ने उस हॉस्पिटल में हो रहे सभी गोरख धंधों पर अपनी नज़र बना ली थी और उसके खिलाफ सबूत इकट्ठा कर लिया था। संजय रॉय ने बताया है कि जब वह यह सभी काम करके वापस आ रहा था तो हॉस्पिटल के एक कोने में वो सोया था, लेकिन सुबह सुबह जब सबको पता चला कि क्या हो गया है तब वह भाग करके एक गाड़ी में छुप गया था। इसके बाद जब पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया तो उसे लगा था कि हमारे आका जो हैं, जो हमारे मित्र हैं और जो हमारे सर हैं, वो हमें बचा लेंगे। इसीलिए संजय राय ने पुलिस से पकड़ाते ही तुरंत बोल दिया था कि हाँ, मैंने ही यह सारा अपराध किया है, ताकि उसे कोई थप्पड़ न मारे। संजय रॉय आज तक लगभग 20 से ज़्यादा महिला के साथ अपराध कर चुका है और उन बीसों महिलाओं के साथ हुए अपराध में संजय राय को अभी तक एक भी दिन की जेल नहीं हुई थी। इसीलिए संजय रॉय को लगा था कि यह भी मामला दब जाएगा और उसे जेल नहीं होगा। लेकिन भारत के सच्चे भाई और बहनों ने इस मामले को उठा करके आखिरकार संजय रॉय और संदीप घोष जो प्रिंसिपल है, ऐसे तमाम गुंडों को यह दिखा दिया है कि भारत की जनता आज भी अगर चाह ले तो दुनिया की कोई भी अपराधी कहीं भी बच नहीं सकता। और जस्टिस फॉर बिटिया रानी के लिए इस वीडियो को शेयर जरूर करें।